वीवो T2 जो आज ही लॉंच होने वाला है जो बहुत सारे फीचर्स के साथ आएगा एमोलेट डिस्प्लेइ, मिट सेग्मेंट 5G प्रोसेसर, 64 मेगापिक्सल केमरा विट वाइस और प्राइस भी एक्साइटिंग आने वाली है और प्राइस वीडियो के आखरी में बताने वारा हूँ सबसे पहले मिल सेके जैसे हमने वीडियो अप्लोड करते हैं तो सबसे पहले वीवो T2 के डिजाइन से स्टार्ट करते हैं सबसे पहले कलर देखे तो फोन में तीन कलर उप्संस मिल सकते हैं ब्लू, औरेंज और ब्लेक फोन का back flat मिल सकता है और ये budget segment में आएगा तो obviously plastic का build मिलेगा यानि फोन का back and frame plastic की मिल सकती है Leak image के हिसाब से camera module देख सकते है Dual ring design में मिल जाता है First circle में main camera मिलता है और second circle में depth camera और LED flash मिल सकती है फोन की थिकने इस करीब 8.15 mm की आ सकती है और weight करीब 172 grams का आ सकता है फोन का back texture चैसी pattern में मिल सकता है और back gradient के साथ पियाएगा As usual, Vivo की जो entry level phones होते हैं उसकी design attractive और eye catching होती है डिस्प्ले की बात करें तो फोन में AMOLED डिस्प्ले मिलने वाली है 6.38 each की full HD plus डिस्प्ले मिलेगी refresh rate 90 Hz की मिलेगी touch sampling rate 360 Hz का मिलेगा और screen में selfie camera के लिए water drop नोच मिलने वाली है screen में side bezels, पतली मिलेगी लेकिन चीन थोड़ी बड़ी मिलेगी और सबसे बड़ी बात screen में max brightness level 1300 nits तक मिल सकती है और इतनी brightness meet segment phone में बहुती कम देखने को मिलती है तो overall display के मामले में भी phone बहुती डासू है Vivo T2 में performance की बात करें तो phone में Snapdragon 695 OctaCore processor मिले वाल है जो 5G connectivity के साथ आएगा उन में दो variant मिल सकते है 6GB RAM 128 GB storage and 8GB RAM 128 GB storage और RAM को memory fusion 3.0 के जरिये extend भी कर सकते है Vivo T2 में camera की बात करें तो rear facing dual camera setup मिल सकता है जहां पर main camera 64MP का मिलेगा जो optical image stabilization के साथ आ सकता है ये भी एक बड़ी बात है क्योंकि इस segment में generally OIS नहीं मिलता तो ये भी एक advantage है साथ में 2MP का depth camera मिलेगा और front में 16MP का selfie camera मिलेगा तो camera भी अच्छा होने वाला है अब ये sure नहीं है बैटरी कितनी मिलेगी लेकिन charging 44W का fast मिल सकता है तो ये भी एक बड़ा advantage है और आखरी में Vivo T2 की price की बात करें तो इंडिया में 18-20,000 के around आ सकती है तो दोस्तो आपको कैसा लगा ये Vivo T2 और कुंसी price में इंडिया में आना चाहिए मुझे comment section में जरूर बता और दोस्तो latest phone के leaks, launch date और tech news सबसे पहरे देखने के लिए मेरे tweeter handle को follow करना ना भूले और latest phones और gadgets के one minute में unboxing देखने के लिए मेरे instagram handle को follow करना ना भूले दोस्तो मिलते अगले latest update के साथ तब तक लिए thanks for watching have a great day and keep smelling आए भूले दौले लिए एक often चयखे है